Hello students, welcome to our channel NEET digital classes. हम कर रहे हैं क्वेश्चन सीरीज़ जो कि है NCERT EXEMPLAR प्रॉब्लम्स को हम सॉल्व कर रहे हैं। अगर आपने हमारे पिछली वीडियो नहीं देखी है तो आप देख सकते हैं, मैंने ऑलरेडी थ्री चैप्टर्स की वीडियो बनाकर डाल रखी है। आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इसे दूसरों के साथ शेयर कीजिए। हम इस चैनल पर ten thousand plus question series को भी करा रहे हैं, जो कि मुझे लगता है कि उसके बाहर क्वेश्चन को बनाना इम्पॉसिबल सी बात हो जाती है, बायोलॉजी में है। अगर आप चैनल को सब, सब्सक्राइब करेंगे, इसको सपोर्ट करेंगे, तो हम फिजिक्स और केमिस्ट्री में भी आपको ऐसे ही क्वेश्चन प्रोवाइड करेंगे, जिससे आपको नीट एग्जामिनेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो हमारा एक और चैनल है maahi biology classes, वहाँ हम बायोलॉजी के एक एक NCERT को चैप्टर को अच्छे से पढ़ रहे हैं, एक एक कॉन्सेप्ट को अच्छे से देख रहे हैं। अगर आप किसी भी मीडियम से हो, हिंदी या फिर इंग्लिश, तो आप जाके यूट्यूब पर सर्च कीजिए maahi biology classes और जाके उसको सब्सक्राइब कीजिए, वो भी हमारा ही चैनल है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे NCERT EXEMPLAR प्रॉब्लम्स की, जिसमें हमने चैप्टर लिया है Animal kingdom को। चलिए भी शुरू करते हैं आज का वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। In some animals group, the body is found divided into compartments with serial repetition of at least some organs. This characteristic feature is called. कुछ जो जंतु होते हैं उनका, कुछ जंतु समूहों में जो उनके शरीर, शरीर के जो सारे समान खंड में बटा होता है, जो उनका शरीर होता है एक समान खंड में बटा दिखाई देता है, इस लक्षण को क्या कहते हैं? तो देखिए ऑप्शन दे रखे हैं सेगमेंटेशन, मेटामेरिज्म, मेटाजेनेसिस, मेटामॉर्फोसिस। हम एक एक ऑप्शन पर बात करेंगे, लेकिन हमारे लिए इस क्वेश्चन के लिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा मेटामेरिज्म। मेटामेरिज्म क्या होता है? सेगमेंट्स में बॉडी का डिवाइड होना, इंटरनली भी और एक्सटर्नली भी एक जैसे सेगमेंट में बॉडी का बार बार रिपीटिशन होना, एक, एक जैसे सेगमेंट का बार बार रिपीटिशन होना, ये होता है मेटामेरिज्म, जिसको ट्रू सेगमेंटेशन कहते हैं। ठीक है, अगर हम सेगमेंटेशन की बात करेंगे, इसके लिए जो हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा मेटामेरिज्म। और इसलिए किसका करेक्टरिस्टिक है? एनालिडा का। एनालिडा में पाया जाता है ट्रू मेटामेरिज्म, मतलब ट्रू सेगमेंटेशन, जो एक समान सेगमेंट्स में डिवाइड होता है इंटरनली भी और एक्सटर्नली भी। ठीक है, एनालिडा का ध्यान रखना है। अब दूसरी चीज़, फर्स्ट ऑप्शन आपका दे रखा है, हमारे लिए जो करेक्ट ऑप्शन हुआ वो हुआ बी। अब फर्स्ट ऑप्शन में दे रखा है सेगमेंटेशन, तो सेगमेंटेशन तो देखिए आपको आर्थ्रोपोडा में भी मिलता है। आर्थ्रोपोडा में जो होता है वो सेगमेंटेशन होता है एक्सटर्नली, मतलब बाहर की तरफ से उनका सेगमेंटेशन होता है, बॉडी बटी हुई होती है। ठीक है, और कॉर्डोटा में देखें तो कॉर्डोटा में हमें इंटरनली सेगमेंट देखने को मिलता है सेगमेंटेशन। तो सेगमेंटेशन तो है, हम यहाँ पर ट्रू सेगमेंटेशन की बात कर रहे हैं, तो वो क्या है? मेटामेरिज्म। ठीक है, और ट्रू कहाँ होता है? वो एनालिडा में होता है। ठीक है, अब जो एक ऑप्शन यहाँ पर आपको दे रखा है मेटाजेनेसिस, तो मेटाजेनेसिस क्या हुआ? मेटाजेनेसिस का मीनिंग होता है अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, पीढ़ी एकांतरण जो होता है, ये जो करेक्टरिस्टिक है ये है आपका सेलेंट्रेटा में देखा जाता है। एग्जाम्पल अगर स्पेसिफिकली एग्जाम्पल पूछा जाए तो ओबेलिया में होता है। वहाँ पर क्या होता है, दो अवस्थाएं होती हैं, दो फेज होते हैं, पॉलिप और मेड्यूसा। पॉलिप जो होता है वो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करेगा, अलैंगिक जनन करेगा तो मेड्यूसा को प्रोड्यूस करेगा। मेड्यूसा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करके पॉलिप को प्रोड्यूस करेगा, अलैंगिक लैंगिक जनन करके, ठीक है। तो ये अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होता है, ठीक है। दो फेज होती हैं, ये कहाँ पर सेलेंट्रेटा निडेरिया में देखने मिलता है। एग्जाम्पल हम देखेंगे तो वो है ओबेलिया। थर्ड ऑप्शन दे रखा है, फोर्थ ऑप्शन दे रखा है आपका मेटामॉर्फोसिस। तो मेटामॉर्फोसिस क्या होता है, एक अगर हम देखें तो मेटामॉर्फोसिस मतलब कि जैसे हम फ्रॉग में देखेंगे तो लार्वा अवस्था होती है, फिर प्यूपा होता है, फिर अडल्ट होता है, ऐसे ही ऐसे आगे मतलब जो लाइफ स्पान में जो स्टेजेस देखे जाती हैं वो चेंजेस को हम कहते हैं मेटामॉर्फोसिस। एक चीज़ और ध्यान रखना है, क्वेश्चन आपकी किसी बुक में है, ये क्वेश्चन दे रखा है, जो थायराइड ग्लैंड होती है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है मेटामॉर्फोसिस में, ध्यान रखना है, ठीक है। ऐसे ही क्वेश्चन दे रखा था तो मे बी वो आप वहाँ पर कंफ्यूज हैं तो मैंने आपको यहीं पर बता दिया, ठीक है। लेकिन इस क्वेश्चन के लिए जो हमारा करेक्ट ऑप्शन है वो क्या है, मेटामेरिज्म बी। हमने एक क्वेश्चन के लिए चार ऑप्शन को अलग अलग डिस्कस किया, हमने देखा क्या होता है। ऐसे ही हम ये जो दस पंद्रह क्वेश्चन कर रहे होते हैं, मतलब हम पचास क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे होते हैं, तो इसलिए ये क्वेश्चन सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। मैंने साथ ही में आपकी क्वेश्चन सीरीज शुरू की है ten thousand plus question series, वहाँ पर आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में क्वेश्चन आपका प्रिंट दिख रहा है। ये है आपके NCERT EXEMPLAR, मैं आपको हिंदी में यहाँ पर एक्सप्लेन कर दे रही हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि ये आपकी हिंदी में नहीं आती है। NCERT EXEMPLAR जो होती है, आती होगी तो मैं हिंदी में भी सॉल्व करा दूंगी आपको, आप उस चीज़ की टेंशन ना लीजिए, आप इनको सॉल्व कीजिए अच्छे से, ठीक है। अभी लॉकडाउन चल रहा है, हम उसके बाद देखेंगे वेबसाइट में तो हिंदी, हिंदी में नहीं मिलेगा, अगर वैसे मिल जाएगा तो मैं आपको वो हिंदी में सॉल्व करा दूंगी, ठीक है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, given below are types of cell present in some animal, which of the following cell can differentiate to perform different function. इसमें बताया कि नीचे जो मतलब सेल्स दे रखी हैं सम एनिमल्स की, विभिन्न प्रकार की सेल्स दे रखी हैं, उसमें ऐसी कौन सी सेल हैं जो विभिन्न प्रकार की कौन सी कोशिका है जो अलग अलग कार्यों को करने के लिए विभेदित हो सकती हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन दे रखा है choanocytes, interstitial cell, gastrodermal cell और निमेटोसिस्ट। तो एक चीज़ देखिए, जो कोइनोसाइट्स होती हैं, हमें नाम पढ़ के हमारे दिमाग में एकदम से आना चाहिए, जो कोइनोसाइट्स सेल होती हैं ये होती हैं स्पॉन्जेस में पाई जाती हैं। इनको हम कॉलर सेल भी बोलते हैं, मतलब जो संघ पॉरीफेरा होता है, जो फाइलम पॉरीफेरा होता है, ये उसमें पाई जाती हैं, ठीक है।
इंटरस्टिशियल सेल्स जो होती हैं ये देखने मिलती हैं आपको निडेरिया में, और हमारे लिए जो करेक्ट ऑप्शन है वो यही है। ये टोटीपोटेंट टाइप की सेल होती हैं, मतलब टोटीपोटेंट का मतलब होता है वो विभेदित हो सकती हैं कि किसी भी प्रकार की सेल में, ये ध्यान रखना, ठीक है। पाई किस में जाती है, निडेरिया सेलेंट्रेट्स में। थर्ड ऑप्शन आपको दे रखा है गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल गैस्ट्रोडर्मल सेल, तो ये भी कहाँ होती हैं, ये सेलेंट्रेट्स में होती हैं। निमेटोसिस्ट जो होती हैं ये डिफेंसिव पार्ट होते हैं, और ये कहाँ पाया जाता है, ये करेक्टरिस्टिक है निडेरिया का, मतलब डिफेंसिव पार्ट होते हैं, जब शिकार वगैरह होता है तब ये डिफेंसिव पार्ट होते हैं। लेकिन हमारे लिए जो इसका करेक्ट ऑप्शन है, मतलब वो कौन सी सेल है जो विभेदित हो जाती है, जो कौन सी कोशिका है जो अलग अलग कार्यों को करने के लिए विभेदित हो सकती है, तो उसके लिए करेक्ट ऑप्शन है इंटरस्टिशियल सेल। ध्यान रखना है कहाँ मिलती हैं, ये मिलती हैं हमें निडेरिया में, सेलेंट्रेट्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Which one of the following sets of animal share the four chamber heart, मतलब किसमें जो होता है फोर बक्षीय हृदय देखा जाता है, फोर चैम्बर होते हैं उसमें। चैम्बर हमें पता है अलिंद और निलय, ऑरिकल और वेंट्रिकल, तो यहाँ पर फोर चैम्बर हार्ट्स का बताना है। तो देखिए इसके लिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा, फर्स्ट ऑप्शन में आपको दे रखा है एम्फीबिया, रेप्टाइल्स और बर्ड्स। एम्फीबिया में होता है आपका थर्ड चैम्बर हार्ट, यहाँ पर होते हैं दो ऑरिकल और एक वेंट्रिकल, यहाँ पर मिक्स ब्लड बहता है, ठीक है। जबकि रेप्टाइल्स जो होते हैं उनमें थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है, लेकिन हम उनको थ्री, उसको थ्री एंड हाफ बोल सकते हैं, क्योंकि एक सेप्टा बन, तब बनता है उस टाइप पर, उसको हम थ्री एंड हाफ बोलते हैं, जो आगे जाके इसी के मेंबर क्रोकोडाइल जो होता है उसमें पूरी तरीके से बन जाता है। तो इसलिए क्रोकोडाइल्स जो होते हैं उनके अंदर फोर चैम्बर हार्ट होता है, एक्सेप्शन है, ध्यान रखना है। रेप्टाइल्स में अगर हम देखेंगे हम उसको नॉर्मली कहेंगे उसमें थ्री चैम्बर हार्ट होता है, लेकिन अगर हम उसके मेंबर क्रोकोडाइल की बात करें तो वहाँ पर फोर चैम्बर हार्ट होता है, ठीक है। और बर्ड्स में फोर चैम्बर हार्ट होता है, तो यहाँ पर ये तो करेक्ट होगा नहीं, क्योंकि यहाँ पर four chamber amphibian three chambered heart वाले होते हैं। क्रोकोडाइल, बर्ड्स एंड मैमल, देखिए क्रोकोडाइल्स अभी मैंने आपको बताया फोर चैम्बर हार्ट होता है, बर्ड्स फोर चैम्बर हार्ट होता है, बर्ड्स और मैमल दोनों में फोर चैम्बर हार्ट होता है। तो इसके लिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो बी हो जाएगा। थर्ड में आप ऐसे ही जा सकते हैं, थ्री चैम्बर टू चैम्बर यहाँ पर देखा गया है, ठीक है। हमारी जो करेक्ट ऑप्शन है वो हमारा बी है। नेक्स्ट देखते हैं, which of the following pairs of animal has non glandular skin, मतलब किसमें जो होता है उनकी स्किन में उसकी त्वचा पे जो होती हैं उनके ग्लैंड्स नहीं पाई जाती हैं, तो ध्यान रखना है वो हमारा नहीं होता है। स्नैक्स जो होते हैं उनके अंदर, रेप्टाइल्स जो होते हैं उनकी ड्राई स्किन होती है, उनकी स्किन में त्वचा के अंदर ग्लैंड्स नहीं पाई जाती हैं, तो इसके लिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हमारा बी हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, Birds and mammal share one of the following characteristic as a common feature. मतलब कौन समान लक्षणों को शेयर करता है बर्ड्स और मैमल को, क्या समान लक्षण है? अगर हम देखें पिगमेंटेड स्किन बोल रखा है तो पिगमेंटेड, पिगमेंटेड जो स्किन होती है वो मैमल्स का करेक्टरिस्टिक होती है, बर्ड्स का नहीं होती है, ठीक है। अगर हम देखें न्यूमेटिक बोन्स जो होती हैं वो बर्ड्स का करेक्टरिस्टिक होती है, ये क्या करती है, उनको उड़ने में हेल्प करती है और उनके वजन को कम करने में हेल्प करती है, तो ये बर्ड्स का करेक्टरिस्टिक है। बीबी पैरिटी अगर हम देखें तो ये मैमल्स का करेक्टरिस्टिक है। अब आता है वार्म ब्लडेड। वार्म ब्लडेड जो होता है वो सिर्फ और सिर्फ का मतलब दोनों में ही होता है, बर्ड्स भी वार्म ब्लडेड होते हैं एंड जो हमारे मैमल्स होते हैं, स्तनधारी होते हैं, वो भी वार्म ब्लडेड होते हैं, मतलब पक्षी और स्तनधारी दोनों वार्म ब्लडेड होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which one of the following sets of animal belongs to a single taxonomic group? कौन सा जंतु का जोड़ा एक तरह के वर्गीकरण समूह में आते हैं? इसी टाइप के क्वेश्चन आते हैं, इसी टाइप के क्वेश्चन ऐसे ही फ्रेम होते हैं। मतलब आपको ध्यान रखना है, आपके अपनी NCERT के एक एक एग्जाम्पल को ध्यान रखना है कि कौन सा एग्जाम्पल कौन से फाइलम के अंदर दे रखा है, उसी टाइप का क्वेश्चन बनता है मैच द फॉलोइंग में भी, और करेक्टरिस्टिक आपको ध्यान रखने हैं सबके। आपका सीधा क्वेश्चन बनता है आपके NCERT से Animal kingdom में, तो आपको ज़्यादा बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, इसी टाइप के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। अब एक एक करके देख लेते हैं। कैटल फिश जो ए ऑप्शन में दे रखी है, कैटल फिश होती है हमारी मॉलस्का, जेली फिश जो होती है वो निडेरिया में आती है, सिल्वर फिश आती है हमारी आर्थ्रोपोडा संघ में, डॉग फिश जो होती है वो कॉर्डेटा के अंदर आती है, जबकि स्टार फिश जो होती है वो इकाइनोडर्मेटा फाइलम के अंदर आती है। तो मतलब ये तो हो नहीं सकता। नेक्स्ट देखते हैं, बैट क्या है? बैट है एक मैमल्स, पिजियन क्या है, एक है हमारा बर्ड्स, बटरफ्लाई हमारा आता है आर्थ्रोपोडा के अंदर, ठीक है, ये भी ऑप्शन नहीं होगा। ऑप्शन सी के अंदर आते हैं मंकी, चिंपैंजी और मैन। मंकी, चिंपैंजी और मैन तीनों क्या होते हैं, मैमल्स होते हैं, मतलब ये एक ही सिंगल टैक्सोनॉमिक ग्रुप को रिप्रेजेंट, रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो इसके लिए जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हमारा सी हो जाएगा। डी ऑप्शन को देख लेते हैं, सिल्क वॉर्म जो होता है वो आता है आर्थ्रोपोडा के अंदर, टैप वॉर्म है हमारा प्लेटीहेलमिन्थीस, अर्थवॉर्म आता है एनिलिडा के अंदर, तो ये भी नहीं हो सकता। इस ये सारे एग्जाम्पल आपने ऐसे ही याद करने हैं कि कहाँ पर उनके कॉमन नेम, साइंटिफिक नेम भी आपने ध्यान रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Which one of the following statement is incorrect? Incorrect बताना है। Mesoglea is present in between ectoderm and endoderm in Obelia, एकदम करेक्ट है। एंडोडर्म और एक्टोडर्म ये क्या है, एक डिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स है, वहां पर एंडोडर्म और एक्टोडर्म के बीच में क्या होता है, मेसोग्लिया प्रेजेंट होती है। एग्जिबिट रेडियल सिमेट्री एस्टेरियस, ठीक है। Fasciola is a pseudocoelomate animals.
तो जो फैसियोला होता है वो है फ्लैटवर्म, और फ्लैटवर्म जो होते हैं एसिलोमेट होते हैं, स्यूडोसिलोमेट नहीं होते हैं। स्यूडोसिलोमेट का एक ही आ, हमारा एग्जाम्पल है, एक ही जो फाइलम होता है वो स्यूडोसिलोमेट होता है, वो है हमारा एस्केलेलमिन्थिस, ठीक है। Taenia is a triploblastic animals, जो कि ठीक है। हमारे लिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा, जो हमने इनकरेक्ट चुनना था वो क्या है यहाँ पर, वो है सी, बाकी सारे करेक्ट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which one of the following statement statement is incorrect. यहाँ पर भी हमने गलत स्टेटमेंट को चूज करना है। In cockroach and prawn excretion of waste material occurs through Malpighian tubules. यही हमारा इनकरेक्ट हो जाता है, क्योंकि कॉकरोच के लिए तो ठीक है, लेकिन यहाँ पर जो आपका दे रखा है प्रोन के अंदर एक्सक्रीशन आपका होता है ग्रीन ग्लैंड से, वो एक क्रस्टेशियन है और उसके अंदर जो होता है हमारा एक्सक्रीशन वो होता है ग्रीन ग्लैंड से, तो यही हमारा इनकरेक्ट हो गया। जबकि in in ctenophores locomotion in mediated by comb plates, जो कि ठीक है। कॉम्प्लेट्स कहाँ देखने मिलती है हमें, टीनोफोरा के अंदर देखने मिलती हैं, ठीक है। In Fasciola flame cells help in excretion, जो कि एकदम ठीक है। Earthworm are hermaphrodite and yet cross fertilization takes place among them, जो कि बाकी तीन करेक्ट है, हमने इनकरेक्ट चूज करना था वो है फर्स्ट। कॉकरोच के लिए तो ठीक है, मेलपीजियन ट्यूब्यूल से होता है एक्सक्रीशन, लेकिन प्रॉन जो होते हैं वो क्रस्टेशियन होते हैं और वहाँ पर जो एक्सक्रीशन होता है वो ग्रीन ग्लैंड से होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which one of the following is oviparous. Oviparous का बताना, ओवीपेरस का मतलब क्या होता है, मतलब अंडे देने वाले, ठीक है। तो यहाँ पर जो ओवीपेरस होता है वो है हमारा प्लेटिपस। प्लेटिपस एक एग लेइंग मैमल्स है, ध्यान रखना है, फर्स्ट ऑप्शन इसके लिए करेक्ट है। ये मैमल होते हुए भी क्या है, ओवीपेरिटी को शो करता है, बाकी सब क्या है, बीबी पेरस है। नेक्स्ट देखते हैं। Which one of the following is non poisonous snake. Non poisonous बताना है तो कोबरा, कोबरा तो बहुत ज़्यादा पॉइजनस है पता है, वाइपर भी पॉइजनस होता है, क्रैट भी पॉइजनस हो, होता है, पाइथन जो अजगर जो होता है वो पॉइजनस नहीं होता, वो मतलब अपने शिकार को मारने के लिए वो अपने पॉइजन का इस्तेमाल, पॉइजन होता ही नहीं है, तो वो उसकी जगह उसको ऐसे दबा के फंसा के अपने अंदर तो उसको ऐसे मारता है अपने शिकार को और फिर उसको निगल लेता है। जो पाइथन जो है वो इसका करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Match the following list of animals which their level of organisation, मतलब उनके संगठन के स्तर को बताना है कि किसमें क्या संगठन होता है। सेल्यूलर लेवल का है, कोशिकीय स्तर का है, टिश्यू लेवल का है, या फिर हमारा ऑर्गन लेवल का है, या फिर ऑर्गन सिस्टम लेवल का है। ऊतक संगठन या फिर अंग स्तर या फिर अंग तंत्र स्तर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो हम पहले देखते हैं, यहाँ पर ऑप्शन को देखिए अच्छे से। ऑप्शन को अगर हम देखें तो ऑप्शन इस तरीके से होना चाहिए था कि ए का फर्स्ट से, लेकिन यहाँ पर फर्स्ट फर्स्ट इधर जो बी वाले कॉलम है उनको दे रखा है, तो हमें ऑप्शन को भी अच्छे से देखना है। पहले हम अपना मैच कर लेते हैं। ऑर्गन लेवल, ऑर्गन लेवल, लेवल को अगर हम देखें या फर्स्ट से शुरू करते हैं हम, इधर से ना लेके इधर से शुरू करते हैं क्योंकि हमें ऐसे ही ऑप्शन को दे रखा है। तो फर्स्ट देखिए, फर्स्ट है पेरीटिमा। तो पेरीटिमा क्या होता है, एक होता है पेरीटिमा है अर्थवर्म, ये किस में आता है, एनेलिडा। और एनेलिडा क्या शो करते हैं, ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑर्गेनाइजेशन को। तो इसके लिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो डी हो जाएगा। दूसरा देखते हैं फैसियोला। फैसियोला फ्लैटवर्म्स के अंदर आता है और ये क्या शो करते हैं, ऑर्गन लेबल को शो करते हैं। तो बी का जो होगा, सेकंड का जो होगा वो ए हो जाएगा। थर्ड देखिए Spongilla. Spongilla Porifera, Porifera show करते हैं सेलुलर लेवल ऑर्गेनाइजेशन को। तो इसके लिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो ए बी हो जाएगा। अब बचता है ओबेलिया। ओबेलिया के लिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा, क्योंकि ओबेलिया किसके अंदर आता है, वो आता है सेलेंट्रेट्स के अंदर, निडेरिया के अंदर, और उसके लिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो सी हो जाएगा। अब देखिए जो हमारे लिए करेक्ट ऑप्शन होगा, ए का डी फोर, ए का डी, सेकंड का डी, ए का फर्स्ट का डी, सेकंड का ए, थर्ड का हमारा बी। तो जो करेक्ट ऑप्शन है वो है हमारा सी। एक बार आप ऑप्शन को चेक करके तभी इस तरह के क्वेश्चन को करेंगे। और इस तरह के क्वेश्चन के लिए मैंने आपको पहले भी बता रखा है, हमें ज़रूरी नहीं है कि चारों ऑप्शन अच्छे से पता हो। अगर हम एक दो भी पता होते हैं ना तो हम करेक्ट ऑप्शन पर पहुंच जाते हैं। हमारा जो ऑप्शन होता है वह इसी तरीके से सेट होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, body cavity is the cavity present between body wall and gut wall. Is some animals the body cavity is not lined by mesoderm, such animals are called. तो देखिए जो बॉडी कैविटी होती है वो मीजोडर्म से घिरी होती है, अंदर से भी बाहर से भी, तो वो होती है, वो ट्रू सिलोम होती है, सिलोमेट्स बोलेंगे। लेकिन कुछ एनिमल्स में वो कैविटी मीजोडर्म से ना होकर गैस्ट्रोसिल से घिरी होती है, तो वो है हमारे स्यूडोसिलोमेट। और स्यूडोसिलोमेट का भी मैंने आपको एक एग्जाम्पल बताया, वो कहाँ पर होते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ एस्केलेलमिन्थीस शो करते हैं, ठीक है। बाकी एसिलोमेट में कोई बॉडी कैविटी नहीं होती, सिलोमेट्स में बॉडी कैविटी दोनों तरफ से घिरी होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फिर से आता है match the column A with column B and choose the correct option. तो यहाँ पर देखिए, अगर हम देखें तो यहाँ पर क्या दे रखा है, Porifera, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Echinodermata. Column second के अंदर canal system, water vascular system, muscular pharynx, jointed appendix, metameres. तो देखिए इसके लिए अगर आप आपको एक दो भी पता होंगे तो आप अच्छे से देख सकते हैं। देखिए पॉरीफेरा के अंदर होता है कैनाल सिस्टम, ये पॉरीफेरा का करेक्टरिस्टिक है, मतलब ए का हो गया हमारा फर्स्ट। वाटर वैस्कुलर सिस्टम को देखिए, कुछ लोग कंफ्यूज कर जाते हैं कैनाल सिस्टम और वाटर वैस्कुलर सिस्टम से, दोनों अलग अलग है। वाटर वैस्कुलर सिस्टम देखने को मिलता है हमें एकाइनोडर्मेटा के अंदर, ठीक है। और एस्केलेमिन्थीस हमको, एस्केलेमिन्थीस जो होते हैं उनमें देखने मिलता है मस्कुलर फेरिंग्स।
एनेलिडा के अंदर हमको देखने मिलता है मेटामियर्स, जो मेटामेरिज्म हम देख रहे थे उसमें जो सेगमेंट्स बनते हैं वो उसको बोलते हैं मेटामियर्स, ठीक है। और आर्थ्रोपोडा, आर्थ्रोपोडा के अंदर हमें पता है जॉइंटेड अपेंडिक्स होता है, ठीक है, ये है। तो ऐसे ही फिर आप अपने अपने ऑप्शन पर चले जाना है। तो इसके लिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हमारा सी हो जाएगा। ऐसे ही करते हैं इन क्वेश्चन को, एक दो पता होते हैं तो हम करेक्ट ऑप्शन पर पहुंच जाते हैं। चलिए फिर मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए। Thank you.